अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी lucknow के देगी चिकन कोरमे की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं। एकदम ऑथेंटिक और ट्रेडिशनल वे में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। अगर आपके घर गेस्ट आ रहे हैं तो उनके लिए ये रेसिपी बनाइए, आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाया। chicken korma बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक किलो चिकन लिया है। यहाँ पर मैंने बड़े बड़े पीसेज लिए हैं और अच्छे से इसको क्लीन कर लिया है। अब एक बेसिल रख लिया है, इसमें ऐड कर देंगे 250 ग्राम यानी 250 ग्राम ऑयल। देखिए कोरमे में या फिर बिरयानी में ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा जाती है। अब इसको अच्छा गर्म कर लेंगे। यहाँ पर हमने 250 ग्राम ही प्याज लिए हैं, जिसको बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब प्याजों को कर लेना है हमें गोल्डन फ्राई। तो देखिए प्याज जब इस कलर पर आ जाए ना गोल्डन से, तभी हमें इनको बाहर निकाल लेना है, क्योंकि बाद में ये अपनी हीट में पकते हैं फिर डार्क हो जाते हैं। क्योंकि अगर डार्क कर कर निकालेंगे तो और भी ज़्यादा वो डार्क हो जाएंगे, जिससे कि कोरमे का कलर और टेस्ट ख़राब हो जाता है। अब देखिए प्याज़ों को हमें यहाँ पर फैलाकर ठंडा होने के लिए रख देना है। यहाँ पर हमने एक पैन रख लिया है, इसमें ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को अच्छा गर्म कर लेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है तो यहाँ पर हमने देखिए दस काजू लिए हैं और दस बादाम ऐड कर देंगे। इनको हमें हल्का सा फ्राई करना है, हल्का सा कलर चेंज होने तक। रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। जब काजू और बादाम का कलर चेंज हो गया तब यहाँ पर वन टेबल स्पून हमने खसखस ऐड कर दिए। फ्लेम को हमने यहाँ पर बंद कर दिया। बंद फ्लेम पर ही खसखस ऐड करने हैं। अच्छे से इसी के साथ हम बस इसी तरह भून लेंगे बंद फ्लेम पर। और भूनने के बाद बस इसको ठंडा कर लेना है। अब एक मिक्सी जार लेना है। यहाँ पर हमने ये सभी चीज़ें मिक्सी जार के अंदर इस तरह से ऐड कर देनी है। अब इसको पीसने के लिए हम यहाँ पर वन थर्ड कप दूध ऐड करेंगे और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए ये पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। अब सेम ऑयल में जिसमें हमने प्याज फ्राई किए थे, छः हरी इलायची ऐड कर देनी है, छः लौंग, एक जावित्री का फूल, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, तो ये ऐड कर देंगे। इनको हल्का सा हमें क्रैकल कर लेना है, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, किस शहर से देख रहे हैं, किस कंट्री से देख रहे हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। जब ये चीज़ें क्रैकल हो चुकी थी तब इसमें हमने चिकन ऐड कर देना है। चिकन को हमने दो से तीन मिनट अच्छे से हाई फ्लेम पर भून लेना है। और अभी तक आपने इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप मेरी कोई भी रेसिपी ट्राई करते हैं, उसकी पिक शेयर करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर कर सकते हैं। तो देखिए चिकन यहाँ पर दो से तीन मिनट अच्छे से भुन चुका था। तो अब यहाँ पर हमने टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। इसको भी दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर भून लेंगे। तो देखिए चिकन के पीसेस जो हैं थोड़े बड़े साइज़ के लेंगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा। अगर छोटे छोटे लेंगे तो वो पकते पकते ही टूटने लगता है, बड़े लेंगे तो वो टूटेगा नहीं। अब देखिए अच्छे से हमने इसको भून लेना है।
और जब इस तरह से भुन जाए दो से तीन मिनट, तब इसमें पाउडर मसाले ऐड करने हैं। तो यहाँ पर हमने हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लिया है, टू टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टी वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। जितने भी इंग्रेडिएंट यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ सभी आपको इसकी लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप चेक कर लीजिएगा। अब अच्छे से देखिए मिक्स कर लेंगे मसाला को। फ्लेम को हमने लो कर दिया ताकि मसाले जले ना। ये देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है, थोड़ा सा भून लेना है। और इसी के साथ ही यहाँ पर हम दही भी ऐड कर देंगे। तो देखिए 250 ग्राम ही यहाँ पर मैं दही ऐड कर रही हूँ। दही को फेंट कर डालेंगे और दही ऐड करने के बाद अच्छे से हमें इसकी भुनाई करनी है। तो बस फ्लेम को हाई रखिए, हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लीजिए। ये देखिए अच्छे से हमने चिकन को यहाँ पर भून लिया है। भूनने के साथ ही यहाँ पर हम प्याज़ों को क्रश कर लेंगे। तो हाथों से ही कर लेंगे क्योंकि बहुत क्रिस्पी प्याज हैं। ये देखिए चिकन यहाँ पर भुनने पर आ गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है। और बस जब इस तरह से भुनने पर आ जाए तब इसमें हमने क्रश किए हुए प्याज ऐड कर देने हैं। तो देखिए हमने ये प्याज भी ऐड कर दिए हैं और अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लेना है, यानी भून लेना है। अगर आपको हमारे lucknow के टुंडे कबाब और पराठे की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। या फिर स्ट्यू की रेसिपी चाहिए, मटन स्ट्यू, वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है। अब देखिए यहाँ पर हमने जो काजू बादाम का पेस्ट बनाया था ना, वो भी ऐड कर दिया। उसको डालकर भी अच्छे से मिक्स करेंगे, भूनते जाएंगे। बस सभी चीज़ें डालते जाना है और भूनते जाना है। फ्लेम को हाई रखेंगे, हाई फ्लेम पर ही अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए इस तरह से एकदम दानेदार सा korma बनने लगा है हमारा। अब हमने मिक्सी जार में देखिए जो भी मसाला रह गया था उसमें आधा कप पानी डालकर सारा मसाला इस तरह से ऐड कर लेना है ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो। और देखिए वैसे भी हमें चिकन थोड़ा सा गलने के लिए हमें इसमें पानी ही ऐड करना था, तो आधा कप अभी ऐड कर लिया है हमने और अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब देखिए आधा कप दूध में हमने यहाँ पर सेफ्रन भिगो कर रखा हुआ था एक टीस्पून के करीब, तो ये ऐड कर दिया है। आधा कप पानी, आधा कप दूध जो हमने सेफ्रन मिक्स कर कर रखा हुआ था ना, वो ऐड कर देना है। बस अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे और कवर कर देंगे। सिर्फ 10 minute low to medium flame पर पकाएंगे, क्योंकि इतना हमने भूनते रहे हैं तो इसमें चिकन ऑलमोस्ट 80% तक कुक हो चुका है। तो अब इसमें मैंने नमक नहीं डाला तो भूल गई, तो अभी डाल रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर दो छोटे चम्मच टू टीस्पून नमक ऐड कर लेना है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, जितना भी आप खाना पसंद करते हो। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हल्के हाथों से मिक्स कर लीजिएगा। रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। अब इसको कवर कर देंगे और हम यहाँ पर बस पाँच से छः मिनट पकाएंगे लो फ्लेम पर। तब तक हम यहाँ पर मसाला तैयार कर लेते हैं। चार हरी इलायची, एक जावित्री का फूल छोटा सा और वन फोर्थ यहाँ पर जायफल ऐड करने के बाद यहाँ पर हमने ये पाउडर बना लिया है। अब चिकन को यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो देखिए चिकन ऑलमोस्ट कुक हो चुका है, अच्छे से देखिए भुनने लगा है।
तो बस जब इस तरह से भुनने पर आ जाएगा तब इसमें हमने ऐड कर देना है जो खुशबू वाला मसाला बनाया था ना, वो ऐड कर देंगे। तो सारा मसाला हम यहाँ पर ऐड कर देंगे क्योंकि हमने एक किलो की क्वांटिटी में बनाया है। और वन टेबल स्पून यहाँ पर मैं केवड़ा वाटर ऐड कर रही हूँ। देखिए आप छोटी बॉटल वाला ले रहे हैं ना तो वन टीस्पून के करीब या फिर उससे कम डालिएगा क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग होता है। अब यहाँ पर टू टेबल स्पून हमने खोआ डाल दिया है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से बस थोड़ा सा इसको हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और बस मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हम इसको लो फ्लेम पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए दम पर छोड़ेंगे। तो यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं और हमारा ये शाही awadhi korma बनकर तैयार हो चुका है। ये देखिए बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, एकदम degh जैसी, जैसे कि शादियों वगैरह में आती हैं वैसे ही बनकर तैयार हुआ है, एकदम दानेदार सा। ये देखिए यहाँ पर सर्व कर लेते हैं और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। तो बस यहाँ पर मैं तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी, आप इसको देखिए इस तरह से सर्व कीजिए। और यहाँ पर मैं तोड़ कर दिखाना चाहूँगी, बहुत अच्छे से कुक हुआ है, एकदम सॉफ्ट सा बनकर तैयार हुआ है। आप इसको तंदूरी रोटी के साथ सर्व कीजिए। तंदूरी रोटी की रेसिपी अगर देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और हाँ, अगर आपको मेरी वेज रेसिपीज़ चाहिए तो उसके लिए मेरा सेपरेट चैनल है जिसका नाम है वेज फूड टॉक, तो वहाँ जाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ वहाँ आती रहती हैं।